हाँ जी अब स्टार्ट करते हैं इसके कोस्चन एंस कोयम की तो फर्स्ट हमारे पास है चूज दा राइट ओप्शन तो आंसर इस कोस्चन तो राइट ओप्शन चूज करना है इस वरी वर सिंपल पर फिर भी मैं करा देती हूं बन टाइम क्योंकि बहुत बर क्या होता है आप जैसे बच्चे बस उनको टिक करना होता है जो मैं आपने बता दिया चुप चाप से वो टिक कर दिया बिना कुछ का सोचे लेकिन अब हम समझ के करेंगे तो फर्स्ट है what comes to greet you from time to time अगर मैं आपको कोई भी option ना दू तो भी अगर आपसे पुछू what comes to greet you from time to time बार-बार क्या ऐसी चीज़ है जो तुम्हें आके greet कर जाती है खुश कर जाती है एक दिम तुम्हारा मन तरो ताज़ा हो जाता है क्या चीज़ है क्या वो friends है? No क्या वो कोई सपना है? No तो वो क्या है? As per our poem वो है हमारी past memories तो इस में answer दिया हो old thoughts तो past memories or old thoughts that means the same तो हम टिक करेंगे old thoughts को second है हमारा where do memories stay? हमारी जो memories है वो कहा stay होती है? अभी option को मत सोचो आप बिल्कुल भी क्या दिया होगा answer अब खुद ही इसका answer निकालो यार poem से where do memories stay? हमारी जो memories होती है वो कहा stay करती है? heart में stay करती है? earth में stay करती है? कहा stay करती है? you better know these are the second line given in the poem the little things that happen are tucked into our mind तो हमारे mind में वो stay करती है tucked हो जाती है और tucked का meaning क्या है hidden तो हमारा option इसमें दिया हुआ है अब हमें option की रूने की जबरूद भी नहीं है hidden in our mind तो इसको tick करेंगे next one है हमारा what comes through the doorways what comes क्या आता है? through the doorways doorways से क्या आता है? आप अभी मैंने poem को समझाया आपको अब खुद ही बताओ कि हमारा जो doorways है जो mind का एक symbolic हमने word लिया है doorways उसे क्या comes आता है? अंदर की तरफ क्या आता है? बोलो doorways से क्या आता है? अभी poem को दुबारा पढ़ो आप first stanza पढ़ने की कोई need नहीं है second stanza पढ़ो through many little doorways of which you keep the keys they crowded into your thinking we call them memories तो क्या आता है? memories अब क्या है? आप लोग अभी तक आपका mind का growth नहीं हुआ है आप लोग क्या करते हो? doorways को देखा? question में doorways है? poem में doorways देखा? तो उसके सामने की अगली next line लिख दे of which you keep the keys they crowded into your thinking अब कोई means नहीं बनता हो चाहे आपको बस यहां से चेप लेना है फड़ा फट है ना? बट ऐसा नहीं करना है बटा आप इसको समझोगे तो बहुत easy है एकदम what comes क्या आता है through the doorways doorways से क्या आता है अंदर की देखा? तो we call them memories memories आते हैं बस इसको replace कर दो what को replace कर दो memories से memories comes through the doorways अब मैम ने इसमें answer चाहे कुछ भी कराया हो हमें copy करने की जोरत नहीं even check करने की भी हमें कोई जोरूरत नहीं है क्योंकि हमें साफ साथ दिख रहा है confidence है हमें कि हाँ हमार answer एकदम ठीक है अब इसको हम memories comes through the doorways what को replace कर दे memories से answer आगा या फिर through यहां से शुरू कर सकते हम answer को through the doorways memories comes अब देखो let me check की मैम ने क्या लिखा है मैम ने लिखा है the memory of little things that happen comes through the doorways अब मैम ने यहां से ले लिया उठा के the memories of the little things that happen comes through the doorways हम यहां पे of little things लिखने के कोई need नहीं है हम सिरफ memories लिख सकते है क्योंकि memories चोट-चोटी चीज़ों की memories होते है memories तो always ही चीज़ों की होती है तो things लिखने के कोई need ही नहीं है तो simple से अब लिखो memories comes through the doorways next is what happens when the keys to some doorways get rusty जब किसी doorways की keys rusty हो जाती है तो what happens क्या होता है अब आप पताओ मैंने poem पड़ी थी आपके आगे तो ऐसी क्या जब rust आता है किसी कीज़ों क्यों आता है rust क्योंकि वो ऐसे memories से connected होती है जो हम याद नहीं करना चाते है वो कोई खास नहीं होती वो simple sober होती है और वो कुद ही goes off हो जाती है removed हो जाती है forget हो जाती है तो इसका answer आएगा when the keys to some doorways get rusty the memories we forget the things we forget all the things we forget बस अब यह देखो मैंने इसमें लिखा है इसी का ही second हमारे पस when the keys to doorways get rusty we forget those incidents तो those incidents लिखने की यहाँ पर कोई need नहीं है little things लिखने की कोई need नहीं थी जैसे ऐसे incidents लिखने की we forget those memories we forget those things तो incidents incidents का मतलब भी गटना होती है कुछ गटना कुछ गटिद होना तो यहाँ पर हम simple लेंगे हमें कोई incidents लेके कोई ज़्यादा वो नहीं करना है tough नहीं करना है हम simple sober कर सकते हैं तो यह हमारा हो जाएगा we forget those memories we forget those things okay next one है third what happens to the memories of things you love अब देखो सम्में बोल रखा है what happens क्या होता है क्या होता है वो चीज़े जो हमें rusty लगती थी वो हम forget होगे और जो चीज़े हमें प्यारी लगती थी lovable थी वो हम क्या करेंगे stay with us वो हमारे साथ रुक गई ठहर गई हम उन्हें बार बार recall करना चाह रही है तो हम कहेंगे अब यहाँ पर देखो what happens to what happens तो हम हटाते ही answer देते है to भी हटाएंगे हम to से कोई meaning नहीं बन रहा answer देनेगा तो हम start करेंगे the से the memories of things you को replace करेंगे we क्योंकि बुक वाला हमाँ हमाँ